जोहार, नमस्कार। मनोज यादव अपनी चुनावी तैयारी में कोडरमा विधानसभा क्षेत्र से कूद पड़े हैं और अब ऐसा लगता है कि उनकी जितनी भी नाराज़गी है, नेतृत्व ने दूर कर दी है और उनको इस बात पर मना लिया कि जो टिकट मिल गया है आपको कोडरमा से, अब वहाँ से ही जो है अपना ध्यान और चुनाव प्रचार कीजिए और उसी पर जितना मन हो सके फोकस कीजिए, क्योंकि राजधनवार की सीट जो है राजदेश रतन को अगर दे दी गई है तो उसमें फेरबदल नहीं होगा। इसके लिए चाहे जो भी आप कुछ करना चाहें, चाहे जितने भी जिस तरह स्तर की नाराज़गी हो, उस पर कोई विचार नहीं होगा। तो इसके आधार पर जो है मनोज यादव भी मैदान में देखे जा रहे हैं, अब चुनाव प्रचार कर रहे हैं और जो है लोगों से जनसंपर्क अभियान चला रहे हैं। और ऐसा भी है कि उनको अपनी जीत को लेकर काफ़ी आशान्वित में हैं, क्योंकि जिस तरह से वो पुराने विधायक जो दस साल तक लगातार रहे हैं, उनके किए गए कामों पर ही सवाल उठा रहे हैं कि उन्होंने कुछ नहीं किया। तो मनोज यादव दरअसल आज धनवार से चाहते थे, इसके पीछे उनका अपना वो तर्क देते थे और कोडरमा नेतृत्व ने इसलिए दिया कि चूँकि वो लोकसभा के प्रत्याशी रहे थे और जो है वहाँ से चुनाव लड़े थे और तीसरे नंबर पर रहे थे और तीसरे नंबर का जो वोट होता है वो उनको मिला था, वहाँ के लोगों ने उनको उस तरह से महत्व दिया था। तो ये एक अच्छा खासा उनके लिए संकेत था कि अगर वो क्षेत्र से लोकसभा चुनाव लड़े थे तो निश्चित तौर पर उस क्षेत्र और में आने वाले तमाम जो ये सीटें हैं या फिर उनके जो चाहने वाले लोग हैं जिनको और जिन्होंने उनके पक्ष में जो है मतदान किया था, तो उनके विधायक को लेकर भी कहीं ना कहीं एक जो है वो उत्साह है और जो है कहीं ना कहीं समर्थन उनको मिलेगा विधानसभा चुनाव में, ऐसा सोचा जाता है और देखा भी जाता है। और कहीं ना कहीं इसमें सच्चाई भी रहती है कि जो लोकसभा में प्रत्याशी होते हैं, अगर विधानसभा में वो चुनाव लड़ते हैं, खड़े होते हैं, तो उनको एक मौका दिया जाता है। लोग चाहते हैं कि अगर कहीं ना कहीं इनको लोकसभा में अगर वो मौका नहीं दे पाए और दूसरे तीसरे पहले और दूसरे नंबर पर दूसरे तीसरे प्रत्याशी आए तो इनको देखा जा सकता है विधानसभा में। तो इस बार मनोज यादव को ऐसा लग रहा है कि क्षेत्र की जनता में जिस तरह से वो काम, जिस तरह से वो काम कर रहे हैं, जिस तरह से वो जनसंपर्क अभियान चला रहे हैं, तो कहीं ना कहीं उनके पक्ष में कुछ माहौल बनता हुआ भविष्य में दिखेगा। हालांकि अभी वो प्रचार कर रहे हैं तो माहौल बनने भी में भी बहुत समय नहीं लगेगा। पाँच दस दिन में चुनाव के पहले तक, यानी तेरह नवंबर के पहले तक जितना जो करना है प्रचार करना है और तेरह और बीस नवंबर के पहले तक जो है वो आपको अपने जनसमर्थकों के बीच में जाना है, जितना संभव है प्रचार करना है, जनसंपर्क अभियान चलाना है, वही जो है वो कम से कम इस चुनाव के लिए वही एक मौका है कि आप लोगों से सीधे संपर्क कर सकते हैं, अपनी बात रख सकते हैं। तो मनोज यादव कहीं ना कहीं अब जो है वो एक मान लिए कि जयराम महतो की पार्टी में एक अनुशासन की भी भूमिका कहीं ना कहीं है और किसी प्रकार का नैतिक दबाव सीट को लेकर कम से कम जो है सीट को लेकर प्रत्याशी और सीट माने क्षेत्र बदलने को लेकर नहीं किया जा सकता है। और कम से कम जो है वो जयराम महतो झारखंड लोकतांत्रिक क्रांतिकारी मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष किसी भी दबाव में नहीं आएंगे, जैसा कि उन्होंने कहा भी था। तो इसको भी मनोज यादव स्वीकार कर लिए, मान लिए और उन्होंने अपनी बात रखी भी थी, फिर भी उस पर कोई विचार नहीं किया गया। तो अंततोगत्वा जो है वो मनोज यादव को जो है वो कोडरमा विधानसभा क्षेत्र से अपनी तैयारी में जुटना पड़ा और समर्थकों के साथ जो है अपनी जीत को लेकर जो दावा और दावेदारी कर रहे हैं, तो वो तो खैर चुनाव नतीजे बताएंगे, लेकिन इतना तो अब दिख रहा है कि केंद्रीय नेतृत्व और हाईकमान के सामने उनको भी झुकना पड़ा और ये माने कि केंद्रीय नेतृत्व का जो फैसला है वो अंतिम फैसला, उस पर जो है काफ़ी कुछ किया नहीं जा सकता है। यह देखने वाली बात है कि जिस तरह से सिल्ली विधानसभा क्षेत्र को लेकर देवेंद्र नाथ महतो की दावेदारी थी, उस हिसाब से राजधनवार को लेकर मनोज यादव की भी दावेदारी थी, लेकिन मनोज यादव और देवेंद्र नाथ महतो में काफ़ी अंतर है, क्योंकि जिस तरह से देवेंद्र नाथ महतो नेतृत्व के खिलाफ कभी कोई आलोचनात्मक भूमिका अदा नहीं करते हैं, आलोचनात्मक बात नहीं कहते हैं, लेकिन दूसरी तरफ मनोज यादव हैं कि केंद्रीय नेतृत्व पर भी सवाल उठाते हैं, उंगली उठाते हैं और जो है वो सलाह मशवरा देते हुए देखे जाते हैं और कई भूमिकाओं की आलोचना भी करते हैं। इस लिहाज से देवेंद्र नाथ महतो कम से कम अपना काम करते हुए, काम के आधार पर वो अपनी जहां एक पर नेतृत्व के सामने एक चुनौती पेश करते हैं, वहीं जो है वो मनोज यादव जो है वो बयानों के आधार पर जो है वो चुनौती देते हैं केंद्रीय नेतृत्व को। तो इस बार उनको एहसास हो गया होगा कि केंद्रीय नेतृत्व से उलझने का क्या मतलब होता है कि कम से कम आप जिस विधानसभा चुनाव से लड़ना चाहते हैं वो सीट भी आपको नहीं मिलती है और आपको उन सीट पर शिफ्ट किया जाता है, भेजा जाता है जहां से आपके चुनाव लड़ने की कोई इच्छा नहीं होती है। तो ये एक तरह से एक उनके लिए एक कहा जा सकता है कि सज़ा है और इस सज़ा में अगर वो जाते हैं, अगर उनको ऐसा कोई लगता है कि उनके पक्ष में कुछ माहौल बना, वो जीत जाते हैं, तो शायद भविष्य की राजनीति में मनोज यादव के लिए कोई ना कोई एक एक ऐसा मौका जरूर आएगा कि उनको लगेगा कि केंद्रीय नेतृत्व को चुनौती देना ठीक नहीं है और उनके साथ मिल कर के ही जिस तरह से देवेंद्र नाथ महतो चले और उनको इसका लाभ मिला कि जब प्रत्याशियों की सूची जारी हुई तीसरी, तो उस सूची में देवेंद्र नाथ महतो का सिल्ली से सबसे ऊपर प्रत्याशी के रूप में नाम था, जबकि दूसरी सूची जारी हुई थी तो जहां कहीं भी मनोज यादव का नाम जो था वो तीसरे और चौथे नंबर पर था। तो इस सब से देख करके मनोज यादव के लिए कहा जा सकता है कि सबक है कि ज़रूरत से अधिक बोलना कभी कभी उनके लिए ख़तरनाक हो गया। और जैसा कि पहले भी रांची में एक प्रेस वार्ता में उन्होंने जिस तरह से नेतृत्व को भस्मासुर और क्या क्या नहीं कहा था, तो उसके बाद से ही वो टारगेट पर आ गए थे। खैर, इन सब बातों को भुलाते हुए भी केंद्रीय नेतृत्व ने उनको टिकट दिया और मनोज यादव हैं कि स्वीकार करते हुए वो मैदान में हैं और देखना है कि किस रूप में उनके पक्ष में, क्योंकि जयराम महतो तो अपने ही सीट पर और अपने ही क्षेत्र में डुमरी में व्यस्त हैं और दूसरे प्रचारक, स्टार प्रचारक उनकी पार्टी में उस रूप में नहीं है, क्योंकि प्रत्याशी को ही सब दायित्व अपने ऊपर लेना है और निभाना है। तो मनोज यादव अपने पक्ष में कितना माहौल बना पाते हैं, यह तो चुनाव नतीजे में पता चलेगा। लेकिन फ़िलहाल ऐसा दिख रहा है कि उनकी सभी नाराज़गी लगभग केंद्रीय नेतृत्व से ख़त्म हो गई है, कम हो गई है और वो अपने काम में जुट गए हैं और देखना है कि वो इस काम को कहाँ तक पहुँचाते हैं और अपने काम से, अपने एजेंडे से और अपने आश्वासन से लोगों को कितना प्रभावित कर पाते हैं। जोहार, नमस्कार।